आज हम कक्षा सातवीं का छठा पाठ सदाचार पढ़ेंगे। चलो शुरू करते हैं। चौथा श्लोक। सर्वदा व्यवहारे स्यात् औदार्य सत्यता तथा ऋजुता मृदुता चापि कौटिल्य न कदाचन। इसका अर्थ है, मनुष्य के व्यवहार में हमेशा उदारता, सच्चाई तथा उसी प्रकार सरलता व कोमलता होनी चाहिए, लेकिन कभी भी हमारे व्यवहार में कुटिलता नहीं होनी चाहिए। सर्वदा का अर्थ है हमेशा, औदार्य का अर्थ है उदारता, ऋजुता का अर्थ है सरलता और मृदुता का अर्थ है कोमलता। पांचवा श्लोक। श्रेष्ठ जनं गुरुं चापि मातृ पितृ तथा मनसा कर्मणा वाचा सेवेत सततं सदा। इसका अर्थ है, हमेशा अपने गुरु, माता पिता तथा सज्जन व्यक्ति की मन, वचन और कर्म से निरंतर सेवा करनी चाहिए। मनसा का अर्थ है मन, कर्मणा का अर्थ है कर्म और वाचा का अर्थ है वचन। छठा श्लोक। मित्रेण कलहं कृत्वा न कदापि सुखी जन इति ज्ञात्वा प्रयासेन तदेव परिवर्जयेत्। इसका अर्थ है, मित्र से झगड़ा करके कोई भी व्यक्ति कभी सुखी नहीं होता, अतः यह बात जानकर उससे प्रयत्नपूर्वक बचना चाहिए। कलहम का अर्थ है झगड़ा और ज्ञात्वा का अर्थ है जानकर। धन्यवाद। अगर आपको इसका पार्ट वन चाहिए तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी।